आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ व्रत में खाई जाने वाली साबूदाने की बर्फ़ी। ये मिठाई खाने में एकदम सॉफ्ट और स्वाद में भी ये एकदम कुछ अलग हटके। तो अगर आप मेरे तरीके से एक बार इस मिठाई को बनाएंगे तो आपको इसका स्वाद बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रियंका, एक बार फिर से कल्पना किचन मैजिक में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मिठाई को बनाने के लिए मैंने लिया है 1 कप sabudana और अब हम गैस पर रखेंगे एक पैन और जैसे ही हमारा पैन गर्म हो जाएगा हम इसमें अपना sabudana ऐड कर देंगे। साबूदाने को पैन में डालने के बाद हम इसे किसी बिस्कर या चम्मच की सहायता से 2 से 3 मिनट तक लगातार चलाते हुए भून लेंगे। साबूदाने को पहले भूनने से इसका कच्चापन निकल जाएगा और जब इसे पीसेंगे तो ये बड़ी इजीली पिस जाएगा। 2 से 3 मिनट साबूदाने को भूनने के बाद हमारा sabudana भुन चुका है। अब हम अपनी गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए एक प्लेट में रख देंगे। अब हम कढ़ाई में आधा लीटर दूध को गैस पर उबलने के लिए रख देंगे। जब तक हमारे दूध में उबाल आता है तब तक हम अपने साबूदाने को मिक्सी जार में डालकर पीस लेंगे। sabudana हमारा पिस चुका है और हमारे दूध में भी एक उबाल आ चुका है। अब हम अपनी गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसमें चीनी ऐड कर देंगे। दूध में चीनी को डालने के बाद हम इसे अच्छे तरीके से मिला देंगे और अब हम इसमें 2 चम्मच Milk powder डाल देंगे। Milk powder को डालने के बाद हम इसे अच्छे से चलाते हुए पकाएंगे। बर्फ़ी को बनाने के लिए हमें इसकी कोई चाशनी बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस हमारा दूध थोड़ा सा थिक हो जाए हम इसे तब तक भूनेंगे। दूध हमारा गाढ़ा हो चुका है। अब हम इसे उतार कर साइड में रख लेंगे और गैस पर रखेंगे एक कढ़ाई और जैसे ही हमारी कढ़ाई गर्म हो जाएगी हम इसमें 1 चम्मच घी डाल देंगे और घी के मेल्ट होते ही हम इसमें अपना पिसा हुआ sabudana डाल देंगे। साबूदाने को कढ़ाई में डालने के बाद हम इसे 2 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भून लेंगे और 2 मिनट के बाद जैसे ही हमारा sabudana भुन जाएगा हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। ड्राई फ्रूट्स में मैंने लिए हैं बादाम और काजू और इन्हें मैंने बारीक काट लिया था। और अब हम ड्राई फ्रूट्स को भी साबूदाने के साथ 1 मिनट तक भून लेंगे। सभी चीज़ों को 1 मिनट भूनने के बाद अब हम इसमें अपना गाढ़ा किया हुआ दूध ऐड कर देंगे और साथ ही 4 से 5 इलायचियों को कूटकर डाल देंगे। और अब इन सब चीज़ों को हम अच्छे से चलाते हुए मिला देंगे और इन सब चीज़ों को मीडियम फ्लेम पर तब तक पकाएंगे जब तक हमारा मिक्सचर कढ़ाई नहीं छोड़ देता। और ये देखिए हमारा बर्फ़ी का मिक्सचर ड्राई हो चुका है और ये जमने की कंसिस्टेंसी में आ गया है। अब हम अपनी गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और घी से किसी थाली या ट्रे को चिकना कर लेंगे। ट्रे को चिकना करने के बाद हम अपना बर्फ़ी का मिक्सचर ट्रे के अंदर ऐड कर देंगे और किसी चम्मच या कटोरी पर घी लगाकर इसे सेट कर देंगे और फिर बारीक कटे पिस्ते से इसकी garnish कर देंगे। और 2 घंटे के बाद जैसे ही हमारा मिक्सचर ठंडा हो जाएगा हम एक चाकू से अपनी बर्फ़ी को काट लेंगे। आप चाहें तो बर्फ़ी को किसी भी शेप में काट सकते हैं, लेकिन मैं चाकोर पीस में काट रही हूँ। चाकोर पीस में कटी मिठाई देखने में बहुत ही सुंदर लगती है।
और ये देखिए, अब मैं आपको एक बर्फ़ी का पीस उठाकर दिखाती हूँ, ये कितना परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है। है ना चारों साइड से एकदम बढ़िया। अब हम इसे सर्व के लिए एक प्लेट में रख देंगे। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो आप इसे लाइक व शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।